जय हिंद दोस्तों, आज बात करेंगे कक्षा बारहवीं विषय इतिहास चैप्टर टू, जिसका नाम है राजा किसान और नगर, जिसे इंग्लिश में किंग्स फार्मर एंड टाउन, जिसमें आपको फुल एक्सप्लेनेशन कराने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। उससे पहले मेरे दोस्त, अगर आपने पार्ट वन और टू नहीं देखे हैं तो जाके जरूर देखिएगा, जिसका लिंक आपको आई बटन में मिलेगा। आई बटन में आपको प्लेलिस्ट मिलेगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का लिंक मिलेगा, जैसे पार्ट वन और पार्ट टू मिलेगा। अगर आई बटन में आप देखते हैं तो वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिलेगा, जिसमें चैप्टर वन जिसे हड़प्पा संपदा कहते हैं उसका भी मिलेगा और प्लस में आपको राजा किसान और नगर इसका भी मिलेगा। तो जाके जरूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। यह पार्ट थ्री है, ठीक है, यह पार्ट थ्री और लास्ट भी है। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार को आपको वीडियो मिलती रहेगी। और चैनल बेल आइकन को भी ऑल जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको तैयारी भी तो इसी चैनल से करना है ना, तो कर लीजिए ना सब्सक्राइब, पैसा थोड़ी ना लग रहा है। चलिए अब यहाँ से बात करते हैं, ये सब आपको हो गया है, क्योंकि अगर आप देखे होंगे तो आपको समझ में भी आएगा। और आप मुझे पूरा हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि आपको सौ परसेंट समझ में भी आ रहा होगा, तभी तो आप मेरा वीडियो देख रहे हैं ना। चलिए समझ में आ रहा है ना, चलिए बहुत अच्छी बात है मेरे दोस्त। और मेरा उम्मीद भी रहता है कि सबसे आसान भाषा में आपको हम समझाने की कोशिश भी करें, ठीक है। ये सब आपको हो गया है, देखिए ऐसा आपको वीडियो कहीं भी जल्दी नहीं मिलेगा, ठीक है, बहुत ही कम शॉर्टकट ट्रिक में भी और आसान से आसान भाषा में भी आपको समझाए हुए हैं, ठीक है। चलिए उससे पहले अगर आपको ट्वेल्थ का ऑल नोट्स चाहिए तो एक बार इस नंबर पे आप हमें संपर्क भी कर सकते हैं। एक बार नंबर देख लीजिए, इस नंबर पे आप हमें एक बार कॉल कर सकते हैं, जो करने का मन है वो कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर हम मौर्य प्रशासन, मतलब मौर्य प्रशासन के बारे में। पहले तो मौर्य वंश के बारे में पढ़े हुए थे, उसके बाद हम बात करते हैं मौर्य प्रशासन के, ठीक है। चलिए मौर्य प्रशासन प्रबंध चार भागों में बांटा जा सकता था। कितने? चार भागों में। एक होता है केंद्र के सरकार के द्वारा, जैसे नहीं होता एक सरकार, एक प्रांतीय शासन के, एक नगर, एक ग्राम शासन के। तो ये चार है, ये चारों के चारों याद कर लीजिएगा, याद रखिएगा। ज़्यादा खासकर आपको ये और ये इंपॉर्टेंट है, ये ये भी इंपॉर्टेंट है समझिए, बट ज़्यादा खासकर आपको ग्रामीण और नगरीय याद रखना ज़्यादा है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर आता है मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था, मौर्य इकोनॉमिक्स, मौर्यन इकोनॉमी, ठीक है। तो इसके बारे में बात करते हैं। इकोनॉमी आप देखिए, देखिए जहीं भी अर्थ अर्थशास्त्र अर्थव्यवस्था देखिए, ठीक है, जहाँ कहीं भी अर्थव्यवस्था मिलेगा तो आपको क्या होगा, कृषि, व्यापार, किस प्रकार के पैसा वैसा क्या कमाया हुआ जाता है, इन सब के बारे में भी आपको वीडियो देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं कृषि के बारे में। यह एक कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था थी। कौन सा? मौर्यकालीन व्यवस्था जो थी वह एक कृषि प्रधान व्यवस्था थी। चंद्रगुप्त मौर्य ने सुदर्शन झील की का निर्माण कराया था। किसका? सुदर्शन झील। क्या कहता था? सुदर्शन झील का निर्माण किसने कराया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने। याद रखिएगा, सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था। कृषि के लिए सिंचाई करने की व्यवस्था, कृषि के साथ साथ पशुपालन भी प्रचलित थी। मतलब कि जो मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था थी वहाँ पर कृषि के साथ साथ पशुपालन भी किया जाता था, ठीक है।
अब बात करते हैं व्यापार। आंतरिक एवं ब्रह्म दोनों व्यापार प्रचलित थे। आंतरिक एवं ब्रह्म व्यापार दोनों के द्वारा थे, जो कि सीरिया, मिस्र सभी से था। कहाँ से? सभी से, सभी देशों के साथ समुद्र मार्ग के द्वारा व्यापार होता था। कहाँ से? अर्थ यहाँ से, मौर्य प्रशासन से, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं उद्योग में आपके क्या क्या कपड़ा उद्योग हो सकता है। कपड़ा उद्योग प्रमुख उद्योग था। कौटिल्य के अनुसार वस्त्र उद्योग के, के केंद्र काशी, वात्स्य, मदुरा और बोंगी में थे, ठीक है। ये सब आपको शासन याद रखना है। सिक्के मतलब पैसा उसे कहाँ से थे? बुद्ध काल में आहत, जिसे पांच मार्क बोलते थे। क्या बोलते थे? पांच मार्क सिक्के चलते थे। मौर्य काल में चलने वाले सिक्के स्वर्ण सिक्के, चांदी के सिक्के थे, लोहे के सिक्के थे कहलाते थे। टकसाल का अध्यक्ष लक्षणाधिक एवं सिक्के के साथ साथ वस्तु विनिमय भी प्रचलित है। ये देखिए, ये आप याद रखने वाला बात ये है कि जो पंचशील सिक्के थे वो किसी के चांदी के सिक्के भी चलते थे। किसके? मौर्य काल में चांदी के, लोहा के, स्वर्ण सिक्के, सोने के भी थे, ठीक है। और टकसाल के अध्यक्ष कौन थे? तो लक्षणाध्यक्ष। ये याद रखने वाली इंपॉर्टेंट ज़्यादा खासकर ये है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं शुंग वंश। क्या है शुंग वंश? मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ को मारकर उसके प्रधान सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने एक सौ चौरासी ईसा पूर्व वंश की स्थापना की। पुष्यमित्र वीर योद्धा, योग्य सेनापति, चतुर कूटनीतिज्ञ तथा एक महान शासक था। कौन? तो ये हमारे शुंग वंश, ठीक है। यह जात से ब्राह्मण थे। क्या थे? जात से ब्राह्मण थे। इसने 36 वर्ष तक शासन किया। वाह, कितना अधिक तक शासन किया, 36 वर्ष तक, ये बहुत ही बड़ी वाली बात है। कण्व वंश के अंतिम शासक सुशर्मा को परास्त कर सातवाहन वंश के सुमिक ने मगध राजसत्ता अपने हाथ में ले ली, ठीक है। अब उसके बाद आती है आपको सातवाहन वंश, ठीक है। अब सातवाहन भी आ गया, देखिए आगे आएगा इंडो ग्रीक है, उसके बाद आपको सातवाहन भी आएगा। देखिए आ गया ना सातवाहन। तो पहले बात करते हैं इंडो ग्रीक, जैसे ये हिंदू यूनानी होता है उसे। भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम सर्व प्रथम शासक डेमोटियस डेमेटियस था, जिसने पंजाब का एक बड़ा भाग जीता था। क्या था? डेमोटियस, डेमेटियस, डेमेटियस था। कौन था? डेमेटियस। भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण करने वाला, जो कि पंजाब का एक बड़ा भाग जीता था, सबसे बड़ा भाग जीता था। उसने अपने साम्राज्य का विस्तार अफगानिस्तान, पंजाब, कठियावाड़, सिंधु, राजपुताना तथा मथुरा तक किया था। मतलब कि इन जगहों पर फैला हुआ था। भारत में प्रथम सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने का श्रेय इंडो ग्रीक को ही जाता है। किसको जाता है? इंडो ग्रीक को। मतलब कि जो भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने वाला कौन था? तो इंडो ग्रीक ही आदमी थे, ठीक है। और इसका जो विस्तार कहाँ का था? अफगानिस्तान, पंजाब, कठियावाड़, सिंधु, ये सब जगह पर यह फैला हुआ था, ठीक है।
समझ में आ रहा है ना? चलिए, समझ में आ रहा है तो आपसे लाइक करके बताइएगा। अगर आपको समझ में आ रहा है तो सिर्फ आपको कुछ नहीं करना मेरे दोस्त, लाइक कर देना, ठीक है। लाइक से कोई पैसा नहीं लग रहा है, बट करने से अच्छा लगता है। सुदर्शन झील की मरम्मत रुद्रदमन ने किया था। किसने किया था ये याद रखिएगा, सुदर्शन झील की मरम्मत किसने किया था? तो रुद्रदमन ने किया था। और यहाँ पर देखिए सुदर्शन झील की किसने बनवाया था, तो यहाँ पर अभी जस्ट था, आपको बता दे कहाँ गया मेरे दोस्त। देखिए सुदर्शन झील किसके द्वारा बनाया गया था? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा बनाया गया था। आपसे पूछा जा सकता है कि सुदर्शन झील की मरम्मत किसने किया था, किसने किया था, आपसे फटाफट बताइए। बहुत आगे चलिए, सुदर्शन झील की मरम्मत रुद्रदमन ने किया था और इसके बनवाया किसने था? तो चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, याद हो गया। चलिए अब आगे चलते हैं। यहाँ पर सातवाहन है, क्या है? सातवाहन। यह विदेशी न होकर स्वदेशी था, मतलब कि विदेश से नहीं था, वह घर गांव के ही था, देश के ही था। कण्व वंश के अंतिम शासक सुशर्मा को मारकर सुमुख ने सातवाहन वंश की स्थापना की। साठ ईसा पूर्व में की संभवतः इनके समय माता का विशेष महत्व था, मतलब कि सातवाहन के मतलब होता है माता का महत्व सबसे ज़्यादा था, इसीलिए सभी शासकों के नाम के आगे माता का नाम मिलता था। सातवाहन काल के राजा कई अभिलेख स्थापित किए जो इनके इतिहास पर प्रकाश डालती है। देखिए क्या होता है, सातवाहन का क्या अर्थ होता है, सातवाहन काल में माता के महत्व ज़्यादा थी, मतलब कि उस समय माता की विशेषता सबसे ज़्यादा मानी जाती थी, इसीलिए जो पुत्र होता था उसके आगे माता के नाम लगाया जाता था, ठीक है। जैसे सतकर्णी प्रथम गौतमी पुत्र सतकर्णी वशिष्ठ पुत्र पुलमावी, इतना बड़का नाम है, ठीक है, याद रखिएगा। लेकिन गौतमी पुत्र सतकर्णी होता है, लेकिन इसके आगे लगा दिया है ये, ठीक है, याद हो गया। चलिए कुषाण वंश क्या है? कुषाण वंश। कुषाण वंश के संस्थापक कुजुल कडफिसेस था। कौन थे? कडफिसेस था। इस वंश का सबसे प्रतापी राजा कनिष्क था। किसने थे? कनिष्क था, ठीक है। इसकी राजधानी पुरुषपुर या पेशावर थी। कहाँ थी? पेशावर थी। कुषाण वंश का महानतम शासक कनिष्क था। क्या था? कौन था? कनिष्क था, जो अठहत्तर ईसा पूर्व में गद्दी पर बैठने के समय में सम्राट बना। एक सौ एक ईसा तक शासन किया। चौथी बौद्ध संगीति कनिष्क के काल में ही हुई थी। आपसे पूछा जा सकता है कि चौथी बौद्ध संगीति किसके काल में हुई थी? तो कनिष्क के काल में हुई थी, ठीक है, याद रखिएगा। अब यहाँ पर आती है गुप्त साम्राज्य, गुप्त एम्पायर, ठीक है। गुप्त वंश का संस्थापक श्री गुप्त को कहा जाता है। गुप्त वंश के संस्थापक कौन है? तो श्री गुप्त है। गुप्त वंश का प्रथम महान सम्राट चंद्रगुप्त था। कौन था? गुप्त वंश का प्रथम महान सम्राट चंद्रगुप्त था, ठीक है। यह तीन सौ बीस ईस्वी में गद्दी पर बैठा। सीधे तीन सौ बीस ईस्वी है, जो कि तीन सौ ईस, तीन सौ बीस ईसा पूर्व नहीं है, तीन सौ बीस ईस्वी है, ठीक है। गद्दी पर बैठा। इसने लिच्छवी राजकुमारी कुमारी देव से विवाह किया। लिच्छवी के राजकुमारी थी, इसके साथ ही विवाह किया हुआ था, ठीक है।
चंद्रगुप्त का उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त हुआ। कौन आया था? चंद्रगुप्त का उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त हुआ, जो 335 में राजगद्दी पर बैठा। इसने आर्यवर्त के 9 शासकों और दक्षिणवर्ती के 12 शासकों को पराजित किया। इन्हीं विषयों के कारण इसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है। समुद्रगुप्त विष्णु का उपासक था। देखिएगा यहाँ पर एक याद रखिएगा, चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त था। कौन था? समुद्रगुप्त था, जो 335 ईस्वी में राजगद्दी पर बैठा। इसने आर्यवर्त के 9 शासक प्लस 12 शासक को पराजित कर दिया, मतलब मार दिया। उसके बाद भारत का नेपोलियन इसे कहा जाने लगा। तो आपसे पूछा जा सकता है भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त का कहा जाता है, जो कि विष्णु के उपासक थे। किसके उपासक थे? विष्णु के उपासक थे। ठीक है, चलिए समझ में आ रहा है ना? चलिएगा आगे चलिएगा मेरे दोस्त। समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी चंद्रगुप्त द्वितीय हुआ, जो 380 में राजा गद्दी पर बैठे। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में चीनी बौद्ध संगीति फाह्यान भारत आया था। किसके काल में? चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में चीनी या चीनी बौद्ध यात्री फाह्यान आया था। कौन आया था? फाह्यान। फाह्यान किसके काल में आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय काल में आया था, याद रखिएगा। चलिए बहुत अच्छा। अब बात करते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में 9 विद्वानों निवास करते थे, जिसे नौ रत्न कहा जाता था। ये याद रखिएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कितने विद्वान थे? 9। ये विद्वानों का नाम यहाँ पर देखिए लिखा होगा, नहीं लिखा है, चलिए कोई बात नहीं है। चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी कुमार गुप्त था। कौन था? कुमार गुप्त प्रथम या गोविंद गुप्त, जो कि 415 में जन्म हुआ और चार सौ चौवन ईस्वी में, जो कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त ने की थी। अंतिम गुप्त शासक विष्णुगुप्त था। आपसे पूछा जा सकता है नालंदा विश्वविद्यालय के प्रथम छात्र कौन थे? तो कुमार गुप्त था, या इसके संस्थापक कौन थे? तो कुमार गुप्त था। ठीक है, याद रखिएगा। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम थी। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई की थी? ग्राम सभा का मुखिया ग्रामीण कहलाता था। ग्राम सभा का मुखिया ग्रामीण कहलाता था। ठीक है, याद रखिएगा, याद रहे। अब चलिए, प्रशासन की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? ग्राम कहलाती है। ग्राम सभा का मुखिया क्या कहलाता है? ग्रामीण कहलाता है। ठीक है, ये याद रखिए, ग्राम सभा की मुखिया, ग्राम सभा का मुखिया क्या कहलाता है? तो ग्रामीण कहलाता है। ठीक है, याद रखिएगा। कला एवं स्थापत्य क्या है? कला एवं स्थापत्य। गुप्त काल में कला एवं स्थापत्य का अत्यधिक विकास हुआ। गुप्त काल के प्रसिद्ध मंदिर निम्नलिखित है। गुप्त काल में ये याद रखने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त, याद रखिएगा। एरन का विष्णु मंदिर सागर, जो कि मध्य प्रदेश में, एरन का देखिए मंदिर के नाम आपसे पूछा जा सकता है। गुप्त काल के 4 मंदिरों के नाम बताइए, तो ये आप बताइएगा तो आपको तिगवा का विष्णु मंदिर जबलपुर, जो कि मध्य प्रदेश में ही है। नचना कुठार का पर्वतीय मंदिर आजमगढ़ में, का आजमगढ़ मध्य प्रदेश में, जो कि भूमरा का शिव मंदिर सतना मध्य प्रदेश में है। देवगढ़ का दशावतार मंदिर, दशावतार लतीफ ललितपुर है, ललितपुर उत्तर प्रदेश में। सिरपुर, सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर रायपुर छत्तीसगढ़ में, जो कि रायपुर छत्तीसगढ़ में। ये आपको याद रखना है, आपको याद हो गया होगा या नहीं हुआ ये अलग बात, ये वाली नहीं याद होगा, बट आप एक कॉपी नोट जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो यहीं के साथ आपका जो है क्लास खत्म होता है। इसके बाद मेरे दोस्त आपको बताते हैं कि आपको क्या करना है। सबसे पहले एक बात समझिए, आप थोड़ा सा रुकिए, कोई कोई भी स्टूडेंट जाएगा नहीं। सबसे पहले हम थोड़ा सा नोट कुछ बताते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, history chapter 1, सॉरी देखिए यहाँ पर history chapter 1 है, ठीक है, history chapter 1 chapter 2, ठीक है। इस सभी का वीडियो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिलेगा, ठीक है, एक बार जाकर देख लीजिए। और फिलहाल आपको ऑब्जेक्टिव के यहाँ पर लिंक भी एक डाला होगा, चैप्टर 2 का ऑब्जेक्टिव जाके देख लीजिए, और एक न्यू लाएंगे उसमें भी देख लीजिएगा, ठीक है। और अगर आपको पूरा मतलब कि 12th All Notes चाहिए तो इस नंबर पे एक बार कॉल कीजिए, आपको थोड़ा सा चार्ज लगेगा, उसके बाद आप ले सकते हैं, कोई ज़्यादा चार्ज नहीं है। और अगर PDF फ्री वाला चाहिए तो आप थोड़ा सा जाके यहाँ पर थोड़ा सा मिलेगा, बट वहाँ पर मिलता है, तो ये टेलीग्राम पे जाके सर्च कीजिए self study, तो वहाँ पे मिल जाएगा, या तो लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिखा होगा, ठीक है, तो वहाँ पर भी ज्वाइन हो सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दो, अगर आपके 23 24 जहाँ भी एग्जाम है, मतलब 2023 या 24 जो भी एग्जाम आप देने वाले हैं, 25 में भी देंगे, कभी भी दीजिएगा, तो इस चैनल के माध्यम से आपको बहुत ही बेस्ट तैयारी किया जाएगा, कराया जाएगा। तो ये चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले पार्ट में। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।